नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे वैक्सीनेशन को लेकर। 18 प्लस के लोगों को बिना रजिस्ट्रेशन नहीं मिलेगी वैक्सीन। ऐसे में आइए हम जानते हैं 18 प्लस के लोग कैसे कराएं रजिस्ट्रेशन। पूरे देश में कोरोना की दूसरी लहर जारी है। आपको बता दें कि पूरे देश में प्रतिदिन करीब तीन लाख से अधिक संक्रमित मरीजों की पुष्टि हो रही है। एक तरफ जहां सरकार कोविड संक्रमित अस्पतालों के लिए एक तरफ जहां सरकार कोविड संक्रमित मरीजों के लिए अस्पताल की व्यवस्था कर रही है, तो वहीं दूसरी तरफ वैक्सीनेशन की प्रक्रिया भी चालू कर दी है। अब 18 साल से अधिक उम्र के लोगों को वैक्सीन लगवाने की छूट दे दी गई है। आपको बता दें कि अब एक मई से टीकाकरण अभियान का नया चरण शुरू होगा। इसको लेकर सरकार ने गाइडलाइन जारी कर दी है। इसके साथ ही यह भी कहा है कि सीधे वैक्सीन सेंटर आने पर वैक्सीन मिलने की सुविधा नहीं रहेगी। आपको बता दें कि पैंतालीस साल से अधिक उम्र के लोगों को वैक्सीन लगाई जा रही है। टीकाकरण के पहले चरण में रजिस्ट्रेशन अनिवार्य किया गया था, लेकिन जब टीका सेंटर पर ज्यादा भीड़ नहीं रहती तो आधार कार्ड की फोटो कॉपी ले जाने पर बिना रजिस्ट्रेशन वालों को वैक्सीन लगा दी जाती है। लेकिन नए चरण में ऐसा नहीं होगा। मामले में केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण ने राज्य के समकक्षों को पत्र लिखा है। साथ ही उनके तीसरे चरण की रणनीति और नियमों की रूपरेखा साझा की है। स्वास्थ्य सचिव ने यह भी कहा है कि एक मई से टीकाकरण शुरू हो रहा है, इसके लिए 28 अप्रैल से रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाएगा। ऐसे में लोग कोविन वेबसाइट और आरोग्य सेतु ऐप पर रजिस्ट्रेशन करके सेंटर पहुंच सकते हैं। इसके अलावा वॉक इन सुविधा को पूरी तरह से बंद कर दिया गया है। वहीं जिन अस्पतालों के पास बिना उपयोग वाले वैक्सीन स्टॉक है, उन्हें 30 तारीख तक वापस करना होगा। इसके साथ ही नया स्टॉक मिलाया जाएगा। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि राज्य सरकारों को केंद्र की ओर से पहले की तरह वैक्सीन निःशुल्क दी जाएगी। राज्यों से यह भी कहा गया है कि 18 से 45 साल के लोगों के टीकाकरण के पहले वैक्सीनेशन सेंटर की संख्या बढ़ाई जाए। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा कि विदेशी वैक्सीन स्पुतनिक खुराक भी दी जाएगी। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि देश में अब तक 14 करोड़ से अधिक लोगों को कोरोना की वैक्सीन लगाई गई है। भारत केवल निन्यानवे दिनों में वैक्सीन की 14 करोड़ खुराक देने वाला सबसे तेज रफ्तार वाला देश बन गया है। देश में अब तक बानवे लाख से अधिक हेल्थ केयर वर्कर्स को वैक्सीन का पहला डोज दिया जा चुका है। वहीं उनसठ लाख से अधिक हेल्थ केयर वर्कर्स को दूसरी डोज लगाई जा चुकी है। इसके अलावा एक करोड़ से अधिक फ्रंटलाइन वर्कर ने पहली डोज ले ली है। इसके साथ ही बासठ लाख से अधिक दूसरी डोज दी जा चुकी है। आइए अब हम जान लेते हैं कि 18 साल से अधिक उम्र के व्यक्तियों को जो है वैक्सीनेशन लेने के लिए कैसे रजिस्ट्रेशन करें, कहां पे जाएं ताकि उन्हें जो है आसानी से वो अपना रजिस्ट्रेशन करा सके, ताकि वो वैक्सीनेशन की प्रक्रिया में शामिल हो सकें। तो सबसे पहले आप जो है अगर आप 18 साल से उम्र के हैं तो आप CoWIN dot G O V dot in पर लॉगिन करें, यानी कि ये जो है एक वेबसाइट है CoWIN dot G O V dot in, C O W I N G O V dot in पर जाकर आप जो है रजिस्ट्रेशन करें। इसके बाद यहाँ आने के बाद आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे जिस पे आपके पास एक ओ टी पी आएगा। ओ टी पी को आप वहाँ पे सबमिट करेंगे। इसके बाद जो है रजिस्ट्रेशन का पेज जो है वो खुल जाएगा। जब वो पेज खुलेगा तो उसके बाद आपको जो है अपना पहचान पत्र के प्रकार बताना होगा कि आपका, आपके पास कौन सा आपका जो है आइडेंटिटी कार्ड है, आधार कार्ड है, वोटर आईडी कार्ड है, ड्राइविंग लाइसेंस है, इस तरह की कई चीज़ें जो है आपसे मांगी जाएगी। उसके बाद वहाँ पे आप जो है अपना नाम, लिंग, जन्मतिथि डालकर आप उसे सबमिट कर देंगे। इसके बाद जानकारी भरने के बाद आपके पास एक कन्फर्मेशन मैसेज आएगा, जिसके बाद जो है आपके पास अकाउंट डिटेल आपको दिखने लगेगा। इससे ये साफ हो जाएगा कि आप जो है आपको आ, कितने तारीख को जो है वैक्सीन लेनी है, कौन से सेंटर पे जाना है, इस तरह की सारी जानकारी जो है आपको वहाँ पे दिखने लगेगा। इसके बाद आपका अपना अपॉइंटमेंट शेड्यूल जो है पूरी तरह से वहाँ पे शो करने लगेगा। अगर आप ऊपर के सभी प्रक्रिया को पूरा करने के बाद आप तीन अन्य लोगों को, यानी कि जब आप अपना पूरा फॉर्म जो है फिल कर लेंगे, जब आप उसे सबमिट कर देंगे, उसके बाद जो है अपने साथ साथ तीन लोगों को और जो है उसमें ऐड कर सकते हैं, आप अपने साथ जो है रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो इस तरह की सुविधा जो है भारत सरकार की तरफ से सभी राज्यों को जो है गाइडलाइन के रूप में दी गई है, जिसमें कोविन वेबसाइट पर जाकर जो है आप 18 बरस के उम्र के लोगों को जो है वैक्सीन लगवाने की सुविधा जो है दी गई है। इससे पहले 45 बरस के लोग जो है वो उन्हें वैक्सीन दी गई, उससे पहले 60 बरस के लोगों को दी गई, उससे पहले फ्रंटलाइन वर्करों को दी गई। तो ये थी वैक्सीनेशन की खबर। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे इन खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।